नमस्कर दोस्तों हम आलू के छिलकों को फेक देते हैं तो यहांपे मैंने दो आलू के छिलके निकाल रहे हूँ पहले मैंने आलू को थोड़ा सा धो लिया था और फिर वापस मैं इसके छिलके निकाल के पानी में डाल रहे हूँ आलू के छिलकों में potassium होता है जो हमारे रख्तचाप कम करने में मदद करता है आलू के छिलके में carbohydrates की मात्रा बहुत कम होती है तो यह blood sugar की level को कम करने में मदद करता है देखिये यह आलू के छिलकों को फिर में एक अच्छे से napkin से मैं उसको पोच के ले रहे हूँ ड्राइ करके लेना है हमें आलू के छिलकों में vitamin C और iron होता है जो अनिमया के मरीज़ों के लिए बहुत ही फायदमन साबित हो सकता है इनमें उच्छे मात्रा में fiber होता है जो पार्चन में सुधार करता है इसमें विटामिन C और विटामिन E होता है, जो शरीर को कैंसर से लड़ने में मदद करता है, तो देखिए, यह अच्छे से ड्राइ हो चुके हैं, आलू की छिलके, अब इसमें मैं कॉन फ्लावर दो चम्मच जाल रहे हूँ, अगर आपके पास कॉन फ्लावर नहीं है, तो आ राइस फ्लावर भी डाल सकते हैं, इसके बाद मैंने दो चम्मच रेट चिली पाउडर डाल दिया है, और आधा चम्मच चाट मसाला डाल दिया हूँ, सिर्फ तीनी मसाले इसमें पढ़ गए हैं, और स्वाधा नुसार नबक डाल दीजे, अब इसको थोड़ा सा बाइंड अब भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे इनको ड्राइ करने के बाद आप फ्राइ कर लीजे तेल में, और उसके बाद ये मसाले डाले हैं, सिर्फ कौन फ्लावर भी डालने के ज़रूद नहीं, कौन फ्लावर से क्या होता है, थोड़े क्रिस्पी बन जाते हैं, इसलिए मैंने कौन फ्लावर डाला है, बाद में भी आप ये मसाले डाल सकते हों, तो देखें ये तेल बहुत ही गरम हो चुका है, इसमें मैंने डाल दिया है, और इनको अच्छे से 2-3 मिनिट के लिए फ्राइ करके लेना है, तो ये क्रिस्पी बनेंगे, तो देखें कितने अच्छे से क लिए खिल के तो आप ये रेशे भी जरूर चाए किजिए गया, बहुत ही है और बहुत ही ये यूसफुल है, थैंक ये फर वाचिग द वीडियो, यो अच्छे से।